आज हम बात करने वाले हैं कि जब हम किसी व्यक्ति के साथ मिलते हैं ना तो क्या होता है कि बहुत से ऐसे टाइम आता है जब कुछ लोग मिलते हैं और वो हमारा नाम जानते हैं और हमारे नाम कहकर बुलाते हैं, लेकिन अक्सर हम उनका नाम नहीं जानते हैं। आपके साथ भी ऐसा हुआ होगा, बहुत से लोगों के साथ होता है, क्योंकि ये एक रीज़न है, ठीक ना। देखिए क्या होता है कि वो आदमी हमें जानता है और हम उसको नहीं जानते और हम बोलते हैं अरे भाई आपका नाम भूल गए, आपका नाम क्या है, और हम उनका नाम याद ही नहीं रखें, ठीक ना, रियल में। तो ऐसा कब होता है, ऐसा क्यों होता है? जब किसी भी व्यक्ति का नाम आप पहली बार सुनते हैं ना तो उसी वक्त याद हो जाएगा आज के इस मास्टरमाइंड फॉर्मूले से, जो कि मेरा नहीं नेपोलियन हिल का दिया हुआ है, ठीक ना। और ये 100 साल पहले दे चुके हैं अपने बुक में। आज उन्हीं को मैं बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप किसी भी व्यक्ति का फर्स्ट टाइम नाम सुनते ही उसका नाम अपने दिमाग में सेट कर लेंगे। कैसे? पहला, जब आप, आप मिलते हैं तो आप अपने मोबाइल को बिजी मत रहिए। जब दोस्तों के साथ मिलते हैं आप किसी व्यक्ति के साथ तो मोबाइल में बिजी मत रहिए, उनके तरफ ध्यान दीजिए। जब वो अपना नाम बताता है या अपना फर्स्ट इंप्रेशन देता है आपके सामने, तब उसके ओर ध्यान दीजिए, देखिए कि उसमें क्या-क्या खूबियाँ हैं, ठीक ना। और उसके नाम को कुछ ऐसे वर्ड के साथ मैच कीजिए जो आपसे मिलता जुलता हो। सपोज that उसका नाम हो गया कमल, ठीक ना, तो कमल से आप फूल में ले लीजिए, जो फ्लावर होता है कमल का, उससे ले सकते हैं, ठीक ना। और पहला फार्मूला कि क्या होगा कि उसका नाम को आप किसी के साथ मैच कर लें, ठीक ना, जो आपको अच्छा लगता हो उसके साथ मैच कर लें, जिससे आप उसके नाम को याद कर सकते हैं। दूसरा फार्मूला क्या है कि आप जैसे उस व्यक्ति का नाम सुने उसे दो तीन बार उसी नाम से पुकारें, ठीक ना। दो तीन बार उसी नाम से पुकारेंगे तो क्या हो जाएगा, आपका हैबिट हो जाएगा, आप बोलने में आपको दिक्कत नहीं होगी, कब जब भी आप मिलेंगे उसका उसका नाम बताएंगे। और तीसरा फार्मूला जो कि आपको बहुत से चीज़ों को याद करने में भी एक्सपर्ट ये फार्मूला काम करता है, ठीक ना, और कहीं पर भी काम करेगा। और उसका नाम या फिर किसी भी व्यक्ति का नाम आप याद कर सकते हैं इस मास्टरमाइंड फॉर्मूले से। और तीसरा फार्मूला क्या है कि जब भी आप अपने कक्ष में जाते हैं, अपने रूम में जाते हैं, ठीक ना, तो कुछ ऐसे पिक्चर रखिए जिसे आप बहुत से इमेज होते हैं, ठीक ना, और उन इमेजों को आप ध्यान से देखिए, एकदम गौर से देखिए, ऐसे पूरा आंख खोल के देखिए, ठीक ना, 10 से 15 मिनट एवरी डे देखिए। और जो भी कुछ देखते हैं ना आप प्रत्येक दिन कुछ डिफरेंट देखते जाएंगे और उन सभी चीज़ों को आप एक डायरी में नोट कर सके, हो सके तो, हो सके तो, कोई ज़रूरी नहीं है, ठीक ना, लेकिन आप गौर करके पूरी गौर से देखिएगा किसी एक पिक्चर को तो आपको कुछ नया नया अजीब दिखने लगेगा। इससे क्या होता है कि आपकी जो मानसिक शक्ति है ना, मेंटल पावर, वो बढ़ने लगती है और आप किसी भी व्यक्ति का नाम, कोई भी चीज़ हो, आप फटाक से याद कर लेते हैं अपने माइंड में, ठीक ना। तो आज के इस मास्टरमाइंड फॉर्मूले को अगर अच्छा लगा तो दोस्तों को भी शेयर कर दीजिए, ठीक ना, और वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और बेल के आइकन को प्रेस कर सकते हैं। Thank you for watching this video. अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखिएगा, क्योंकि जान है तो जहान है, दुनिया बहुत बड़ी है, लोगों की मदद कीजिए। Thank you.